श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 20 मई 2024 को सोमवार प्रदोष व्रत है और सोमवार प्रदोष व्रत बहुत ही समय बाद आता है, इसलिए आप लोगों को इस बड़े और अच्छे मौके को अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहिए और इस दिन पांच कनेर की फूल वाला उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि यह वह उपाय है जिस उपाय को करने से आपकी जीवन की सारी दुख और परेशानी दूर हो जाती है, आपकी मनोकामना भी पूर्ण होती है। क्योंकि दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो कि सोमवार के दिन वैसे भी भगवान शिव जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय होता है और इस दिन अगर हम कोई उपाय करते हैं तो उस उपाय से भगवान शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और उस उपाय को करने का जो हमें फल है वह बहुत ही जल्दी और बहुत बड़ा होकर भी मिलता है। पर दोस्तों, वही बात आ जाए वैशाख महीने के सोमवार की तो भाई यह बहुत ही बड़ी बात होती है, सोने पर सुहाग वाला दिन होती है, इसलिए आप लोगों को इस मौके को अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहिए और इस दिन पांच कनेर के फूल वाला उपाय जरूर करना चाहिए। अब दोस्तों, यह पांच कनेर के फूल वाला उपाय आप लोग किस लिए करोगे तो हम आपको बता दें कि अगर आपकी किसी भी प्रकार की मनोकामना है, आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो कि आपके पूरे घर परिवार के लिए है या आपके जीवन में कोई भी दुख और परेशानी चल रही है, किसी भी प्रकार की रोग और बीमारी चल रही है, कोई भी मनोकामना है, तो भाई आप अपनी उस मनोकामना के लिए इस पांच कनेर की फूल वाले उपाय को इस सोमवार के दिन कर सकते हो। अब दोस्तों, इस सोमवार के दिन इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आखिर आपको करना कैसे है, किसको करना है, किस समय करना है, कहाँ पर करना है, यह सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। तो सबसे पहली चीज दोस्तों, हम लोग यह समझ लेते हैं कि इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आखिर करना किसको है, क्या घर में से सभी सदस्यों को करना है या घर में से किसी एक सदस्य को करना है। तो देखिए, यहाँ पर हम आपको बता दें कि इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को घर में सभी सदस्य को करने की जरूरत नहीं है। अगर घर का कोई एक बड़ा या मुख्य सदस्य भी इस उपाय को अपने पूरे घर परिवार के लिए करता है तो इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को करने से उसके पूरे घर परिवार को इस उपाय का फल मिल जाएगा। तो हम आपको बता दें कि घर की जो बड़ी माताएं बहनें होती है, उन माता बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को सोमवार के दिन कर सकती है। अन्यथा किसी कारणवश अगर घर में माताएं बहनें उपस्थित ना हो तो उस जगह पर फिर घर का कोई बड़ा पुरुष भी इस उपाय को कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब दोस्तों, हम जानते हैं कि इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आखिर हमें करना किस समय है। तो देखो, यहाँ पर हम आपको बता दें, इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आप लोग दो समय पर कर सकते हो। एक तो सुबह का समय है और एक शाम का समय है। बस उपाय को करने के लिए आप लोगों को कुछ बातों का ध्यान रखना है जो कि हम आपको बताएंगे। तो देखो, सुबह अगर उपाय को कर रहे हो तो जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी आप उपाय को कर सकते हो, वरना 10 या 11 या 12 बजे तक भी अगर उपाय करोगे तो भी आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा। वहीं अगर बात करें शाम के समय या प्रदोष काल की, तो उस समय आप लोगों को इस उपाय को 6 बजे से लेकर रात 8 बजे के बीच में कभी भी कर लेना है, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। उसके बाद में दोस्तों इस 5 कनेर के फूल वाले उपाय को हमें करना कहाँ पर है, तो देखो यहाँ पर हम आपको बता दें कि इस उपाय को करने के लिए आपको अपने ही घर के पास में जो शिव मंदिर हो, जहां पर शिवालय हो, शिवलिंग विराजित हो, वहां पर जाना है और वहां पर जाकर ही इस 5 कनेर के फूल वाले उपाय को करना है। इस उपाय को आप अपने घर पर नहीं कर सकते हो, इसीलिए इस बात का आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर इस उपाय को करने की बहुत सारी जानकारी जान चुके हैं। अब हम लोग सीधा जानेंगे कि इस 5 कनेर के फूल वाले उपाय को करने की विधि क्या है और इस उपाय को हमें इस सोमवार इतने बड़े और विशेष सोमवार के दिन करना कैसे है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहली चीज हम आपको यह बता दें कि आप इस उपाय को चाहे सुबह कर रहे हो चाहे शाम को कर रहे हो, तो एक बात आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ उपाय की सामग्री को लेकर ही आपको भगवान शिव जी के मंदिर नहीं जाना है, कुछ ना कुछ पूजन सामग्री भी लेकर जरूर जाना है। उदाहरण के लिए जैसे कि आप सुबह के समय अगर इस 5 कनेर के फूल वाले उपाय को करने के लिए भगवान शिव जी के मंदिर जा रहे हो तो आप लोगों को कम से कम एक लोटा जल तो जरूर लेकर जाना है। और वैशाख महीने का सोमवार रहेगा तो भाई वैशाख महीने के सोमवार में अगर आप लोग मिट्टी के पात्र में भरा हुआ जल अगर आप लोग लेकर जाओगे अपने साथ में शिवलिंग के ऊपर चढ़ने के लिए, तो इस उपाय का जो फल है आपको 2 गुना होकर मिलेगा। तो इसलिए हो सके तो रात भर भरा हुआ मिट्टी के पात्र का जो जल है वह आप अपने साथ में लेकर जाए, अन्यथा जो जल आपके पास हो वह एक लोटा जल अपने साथ में जरूर लेकर जाए। इसके अलावा जो भी आप पूजन सामग्री भगवान शिव जी की पूजन अर्चना के लिए लेकर जाना चाहते हैं वह सारी लेकर जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि यह वाला उपाय आपको पूजन अर्चना करने के बाद ही करना है, जाते से ही नहीं करने लग जाना है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें शाम के समय प्रदोष काल की, तो शाम के समय प्रदोष काल में आप जल लेकर नहीं जा सकते। उस समय पर आप लोग मात्र एक घी का दीपक लेकर जा सकते हो। उपाय को करने से पहले आपको वह दीपक जलाना पड़ेगा, पर वह जो दीपक होगा वह दोस्तों यहाँ पर होगा आटे का, ठीक है, मिट्टी का भी ले सकते हो। अगर मिट्टी का लेंगे तो नया दीपक लेना पड़ेगा, इसलिए आप लोग आटे का दीपक ले सकते हो। आटे के दीपक के अंदर आप लोग रखोगे गोल बत्ती और उसके अंदर डालोगे शुद्ध देसी गाय का घी। शुद्ध देसी गाय का घी डालकर इस दीपक को तैयार करके आप अपने घर से लेकर अपने उपाय की सामग्री को रखकर शिव जी के मंदिर पहुंच सकते हो। शाम के समय प्रदोष काल में भी बस इस दीपक को जो है अपने घर से जलाकर नहीं लेकर जाना है, अपनी माचिस जरूर अपने साथ में रखकर लेकर जाना है और इसे शिवजी के मंदिर में जाकर ही जलाना है और अपने उपाय को उसके बाद में करना।
ए तो जैसे ही दोस्तों अब यहाँ पर आप लोग भगवान शिव जी के मंदिर पहुंच जाते हो, चाहे सुबह इस उपाय को कर रहे हो चाहे शाम को इस उपाय को कर रहे हो, तो भाई आप लोगों को अपनी पूजन सामग्री साथ में अपने उपाय की सामग्री भी अपने साथ में जरूर लेकर जाना है। बस दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि यह जो पांच कनेर के फूल होंगे, यह पांच कनेर के फूल आप लोगों को जो है पेड़ से तोड़कर लेकर आने पड़ेंगे, क्योंकि यह कहीं बिकने नहीं आते हैं या आप लोगों को किसी भी पेड़ से तोड़ना पड़ेंगे, क्योंकि यह फूल आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। और अगर आप लोग किसी के घर से कनेर के फूल तोड़ रहे हैं तो कोशिश करना कि आप उस घर के व्यक्ति से पूछ ले कि हम आपके घर से कनेर के फूल तोड़ ले, उसके बाद ही आप उनके फूल तोड़े, अन्यथा बाहर लटक रहे हैं, नीचे गिर रहे हैं तो आप बिना पूछे भी तोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर दोस्तों यह फूल आपको अपने ही हाथों से किसी पेड़ से तोड़कर लाने पड़ेंगे या आप अपने घर के किसी सदस्य से भी इन्हें कहीं से मंगवा सकते हैं, तोड़कर है ना। इसके बाद में दोस्तों जैसी आप लोग उपाय को करने के लिए शिवजी के मंदिर पहुंच जाते हैं, उसके बाद में आप लोगों को सबसे पहले जाकर अपनी पूजा अर्चना करनी है। जैसे सुबह के समय गए हुए हो तो पहले जाकर अपना एक लोटा जल चढ़ाना, अपनी पूजा अर्चना करना। अपनी सारी पूजा अर्चना करने के बाद ही आप लोग शिवलिंग के पास में बैठकर इस वाले उपाय को करना। वहीं अगर शाम के समय आप इस उपाय को कर रहे हो तो पहले जाकर अपना वह घी का दीपक जलाना, गोल बत्ती का। उस दीपक को जलाने के बाद अपनी माचिस से शिवलिंग के पास में रखकर उस दीपक को थोड़ा दूरी बनाकर रखना, शिवजी को आंच न लगे इतनी दूरी पर आप उस दीपक को रखकर दीपक जलाकर भगवान से प्रार्थना करके फिर उसके बाद में आप लोग इस वाले उपाय को करना शुरू करना। शिवलिंग के पास में बैठकर अब जैसे ही आपकी पूजा हो जाती है तो अपने पांचों कनेर के फूल अपने सामने निकल कर रख लो। उसके बाद में आपको क्या करना है कि अपना एक एक कनेर का फूल पांच अलग अलग स्थान पर चढ़ाना है, जो स्थान शिवलिंग के ऊपर ही है। अब वह स्थान कौन कौन से है वह हम आपको एक एक करके अच्छे से समझते हैं। देखिए अपने पांच कनेर के फूलों में से सबसे पहले कनेर का फूल आप लोग निकाल लीजिए। जो पहले कनेर का फूल है यह भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर जो गणेश जी का स्थान होता है वहां पर समर्पित होगा। अब शिवलिंग की ऊपर गणेश जी का जो स्थान होता है वह जलधारी के राइट हैंड साइड मतलब सीधे हाथ की तरफ होता है, तो इसीलिए पहले आपको गणेश जी वाले स्थान को अच्छे से देख लेना है, समझ लेना है। उसके बाद ही आपको इस पहले नंबर के कनेर के फूल को उठाकर भगवान गणेश जी वाले स्थान पर शिवलिंग के ऊपर ही समर्पित करना है। और जब आप यह कनेर का फूल भगवान गणेश जी वाले स्थान पर समर्पित करेंगे तो खिला हुआ फूल का भाग शिवलिंग की तरफ होना चाहिए और डंडी का भाग उस।
फूल की डंडी का पीछे का भाग अपने आप जलधारी की तरफ हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको पहले कनेर का फूल जो है गणेश जी वाले स्थान पर समर्पित कर देना है। उसके बाद में अपना दूसरा कनेर का फूल निकलना है। दूसरा कनेर का फूल निकलने के बाद इस दूसरे कनेर के फूल को आपको भगवान कार्तिकेय जी वाले स्थान पर समर्पित करना है। अब यह भगवान कार्तिकेय जी वाले स्थान कहाँ पर होता है? शिवलिंग के लेफ्ट हैंड साइड पर या तो उल्टे हाथ की तरफ भगवान कार्तिकेय जी का स्थान होता है। तो आपको अपना दूसरे नंबर का कनेर का फूल उठकर भगवान कार्तिकेय जी वाले स्थान पर समर्पित करना है, मतलब कि जलधारी के लेफ्ट हैंड साइड पर, मतलब उल्टे हाथ की तरफ आपको इस दूसरे नंबर के कनेर के फूल को समर्पित करना है। फूलों का खिला हुआ भाग शिवलिंग की तरफ ही होना चाहिए, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद में आप अपना तीसरे नंबर का कनेर का फूल निकाल लीजिए और इस तीसरे नंबर के कनेर के फूल को आपको निकालकर माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर समर्पित करना है, जो स्थान जलधारी के बिल्कुल बीचों बीच में होता है, जो शिवजी की सबसे छोटी बेटी का स्थान होता है। तो जलधारी जो होगी, जलधारी के बिल्कुल बीचों बीच की जो जगह होती है वह देखिएगा और वह देखने के बाद अपना कनेर का फूल जो है उस जलधारी के बीचों बीच में आप लोग रख दीजिएगा, समर्पित कर दीजिएगा। फूल का खिला हुआ भाग शिवलिंग की तरफ करके ही रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तीसरे नंबर का फूल माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर समर्पित करने के बाद अपना चौथे नंबर का फूल निकाल लीजिएगा और चौथे नंबर के फूल को निकालने के बाद दोस्तों आपने देखा होगा शिवलिंग के ऊपर एक पात्र टंगा हुआ होता है, जिसके अंदर से बूंद बूंद करके शिवलिंग के ऊपर जल टपकता रहता है। जिस पात्र के अंदर शिवजी की पांच बेटियों का स्थान होता है, जय विषहरा, शामली बाड़ी, दाऊदली और देव, यह पांच बेटियों का नाम आप लोगों को लेना है और नाम लेते हुए आपको इस चौथ नंबर के कनेर के फूल को उस पात्र के अंदर समर्पित कर देना है। और अगर वह पात्र उपस्थित ना हो तो आपको शिवजी की इन पांच बेटियों का नाम लेते हुए इस चौथे नंबर के जो कनेर का फूल रहेगा, इस फूल को आपको कहाँ पर समर्पित करना है, जो है जलधारी के बिल्कुल जहां पर शिवलिंग रखा हुआ होता है, शिवजी का कटी भाग होता है, वहां पर समर्पित करना है। उसके बाद में आपका पांचवा और आखिरी नंबर का कनेर का फूल आपके पास बचेगा, जिसको आपको उठना है और इस पांचवें नंबर के कनेर के फूल को आपको क्या करना है। अगर जिस मंदिर में आप लोग यह वाला उपाय कर रहे हो उस मंदिर में अगर त्रिशूल रखा हुआ हो तो भाई उस त्रिशूल का एक मध्य भाग देखिए, जहां से त्रिशूल के तीनों भाग निकलते हैं, तो उस मध्य भाग पर आपको इस पांचवें नंबर के कनेर के फूल को छुआना है, मतलब स्पर्श करना है। स्पर्श कराकर इस पांचवें नंबर की कनेर के फूल को आपको शिवजी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। जब आप शिवलिंग के ऊपर इस कनेर के फूल को समर्पित करो तो फूल का खिला हुआ भाग सामने की तरफ होना चाहिए, मतलब जलधारी की तरफ होना चाहिए। इस तरीके से आप पांचवें नंबर के कनेर के फूल को समर्पित कर देना है। और अगर आप जिस मंदिर में यह वाला उपाय कर।
रहे हैं उस मंदिर में त्रिशूल उपस्थित ना हो, त्रिशूल नहीं भी हो तो भी आप सीधा इस पांचवें नंबर के कनेर के फूल को शिवलिंग के ऊपर खेला हुआ भाग सामने की तरफ करके समर्पित कर देना। और जैसे ही पांचवें नंबर का कनेर का फूल आप शिवलिंग के ऊपर समर्पित करते हो, उसके बाद में भगवान से अपनी मनोकामना बोलना, जिस मनोकामना के लिए आप लोग अपना यह वाला उपाय कर रहे हो, इस उपाय को करने के बाद निश्चित सी बात है कि आपकी जो भी मनोकामना होगी, जो भी दुख और परेशानी होगी, इसके लिए आप लोगों ने यह वाला उपाय किया होगा, आपकी वह दुख और परेशानी है वह मनोकामना बहुत ही जल्द पूरी होना शुरू हो जाएगी और आपके सारे काम बनना भी शुरू हो जाएंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पर यह वाला उपाय पूरा हो जाता है। श्री शिवाय।